Hello everyone, welcome back to my YouTube channel once again. This is Gaurav Kumar, you are watching Aqua Life. So friends, आज हम बात करने वाले हैं hole in the head के ऊपर कि hole in the head अगर डिजीज आपको फिशेस को हो जाता है तो कैसे आप अपने फिशेस को hole in the head disease से बचा सकते हैं। मैं ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि hole in the head एक ऐसा डिजीज़ है जो most of the common fishes को होता है। जितने भी सिकलेट ग्रुप होते हैं वो सभी फिशेस को होते हैं जब वो ग्रो कर जाते तो। तो ये फिशेस का प्रॉब्लम क्यों होता है पहले भी मैं बता दूंगा आपको, उसके बाद मैं कैसे इसको ठीक किया जाता है, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको सारे प्रोसीजर बताऊंगा। I hope आपको ये प्रोसीजर फॉलो करेंगे तो आपको ज़्यादा टेंस, टेंशन लेने का नहीं है। ये प्रोसीजर फॉलो करने से आपके फिशेस को विद इन टेन डेज़ और फिफ्टीन डेज़ में आप चेंजेस देखिएगा, वो ठीक होने लगेंगे। क्योंकि मेरे फिशेज मैं आपको कुछ फ़ोटो शो करूंगा, कुछ फ़ोटो शो करूंगा जिसमें आप देखेंगे मेरे फिश का कंडीशन कैसा हो गया था, उसके बाद अभी देख सकते हैं आप मेरे फिश का कंडीशन कैसा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले। तो hole in the head, hole in the head होता क्या है, ये एक इसको एक फंगस टाइप का एक बैक्टीरियल फंगस डिजीज़ है जो most of the cichlid fish को होता है। ये hole in the head क्यों होता है? ये होता है क्योंकि आपके वाटर कंडीशन ख़राब होने की वजह से, नंबर वन। नंबर टू, अगर आप अपने, अपने फिशेस को बाहर से कोई फिशेस लाए हैं, उस फिशेस को हो गया है और अपना टैंक में इंट्रोड्यूस किए हैं तो उसके वजह से आपके फिशेस को हो जाएगा hole in the head. तो मेक श्योर करें कि आपको ज़्यादा वाटर क्लीन रखना है और अच्छे तरीके से वाटर को आ, हमेशा वाटर को क्या करना है, साइकिल करना है अच्छे से वाटर, क्योंकि सब लोग क्या करते हैं वाटर को साइकिल नहीं करते हैं, वाटर को डायरेक्ट वाटर को डायरेक्ट टैंक में इंट्रोड्यूस करते हैं, जिसके वजह से भी पानी में बहुत सारे बैक्टीरिया आते हैं और जिसकी वजह से फिश को ये हो जाता है। तो आप मेक श्योर एंटी क्लोरीन जरूर यूज़ करें, एंटी इच भी यूज़ करें और रिडल का और थोड़ा सॉल्ट भी यूज़ करें, जिससे आपको फिशेस को ये बीमारी नहीं रहेगा। ठीक है। तो ये अब बात करता हूँ hexamita. Hexamita होता क्या है? तो hexamita एक फंगस टाइप का फंगस बैक्टीरिया होता है जो कि आपको फिश को इंटेस्टाइन को एफेक्ट करना शुरू करता है। इंटेस्टाइन को एफेक्ट कर जितना ये आपको देख के लगता है कि इतना ये बीमारी जो है बाहर से दिखाया जाता है, उससे ज़्यादा ही कहीं आपके बॉडी फिशेस को अंदर से इसको डैमेज करना शुरू करता है। ये hexamita होता है कि जैसे आपको बॉडी इंटेस्टाइन, थ्रॉट, गिल सभी में क्या करता है, आपको फिश को एफेक्ट करना शुरू करता है, जिसके वजह से क्या होता है आपको फिशेस को हेड पे होल आना शुरू होता है, पैचेस दिखाई देते हैं, वाइट वाइट फंगस टाइप में दिखाई देना शुरू होता है, जिसके वजह से आपको फिशेस, आपके फिशेस फूड अच्छे से खाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन क्या होगा, आपके फिशेस टाइम बाय टाइम जैसे उसके डिजीज़ बढ़ते जाएंगे, आपके फिशेस क्या करेंगे, वो अपने आप को वो क्या करेंगे कि वो साइड में बैठे रहेंगे। ठीक है। साथ ही साथ आपको फिशेस को क्या होता है, ईचिंग का भी प्रॉब्लम होता है। ठीक है। तो आप ज़रूर आप मेरे फिशेस को भी देख सकते हैं, इसे भी बहुत ज़्यादा ईचिंग का प्रॉब्लम होता है, तो मैं इसे रोज़ मैं वॉश करता हूँ, मैं सारे प्रोसीजर बताता हूँ। ये तो हो गया आपको कि कैसे आपको फिशेस को पता चलेगा कि hexamita हुआ है तो कैसे हुआ है। Hexamita होगा तो आपको क्या होगा, आपके फिशेस को यहाँ पर गिल्स के पास, हेड के पास एक होल की तरह हो जाएंगे। बेसिक बात ये होता है कि जब फिश का लेटरल लाइन होता है, लेटरल वेन होते हैं, उसको एफेक्ट करना शुरू करता है।
इसके वजह से आपका फिशेस को hole in the head होना शुरू होता है। अब बात करते हैं कैसे इसको क्योर करें, क्योंकि सभी लोग आप लोग वीडियो वेट कर रहे हैं इसीलिए जानने के लिए कैसे इसको ठीक करें। ये तो मैं बता दिया थोड़ा सा hexamita के बारे में। अब ये आपको फिशेस को ठीक कैसे करना है, देखो ठीक करने के लिए पहला बात तो आप आ, मैं कुछ कुछ जैसा स्टेप बताऊंगा वैसा स्टेप करना होगा, तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ जिससे आपको ईजी हो। स्टेप वन क्या करना है, जैसे आपको अगर देखें कि आपका फिशेस का hexamita हो गया, आपके फिशेस का बॉडी में होल आना शुरू हुआ, हेड में होल आना शुरू हुआ है, गिल्स में देख सकते हैं कि आपके फिशेस बॉडी बहुत इचिंग हो रहा है, तो आप क्या करें, जैसे आपको समझ में आया hole in the head हुआ, आपको फिशेस को दूसरे टैंक में इंट्रोड्यूस कर देना है। एक छोटा सा टैंक लेना है, हॉस्पिटल टैंक बना लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बड़े जो ढाई फीट का टैंक है इसमें अपने फिशेस को डाल दिया है, इसको मैंने हॉस्पिटल टैंक बना दिया हूँ, जिसमें मेरा भी पैरेट फिश है जिसको hole in the head हुआ था। तो आपको क्या करना है, इसी तरह hole in the head बना लेना। आपको एक सॉरी एक ए, ए, आपको एक क्वारंटीन टैंक बना लेना जिसमें आप अपने फिशेस को इंट्रोड्यूस करें। सबसे पहले अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो क्या होता है, ये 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 जो डिजीज़ होता है hole in the head, ये एक कंटीजीवियस डिजीज़ होता है, जिसकी वजह से क्या होगा, आपके फिशेस को फिशेस टू स्प्रेड करना शुरू हो जाएगा। तो जैसे आपको समझ में आता है कि आपको फिशेस को hole in the head हुआ, आप तुरंत इमीडिएटली आप क्या करें, दूसरे टैंक उसको शिफ्ट करें। दूसरे बात, ये तो हो गया शिफ्टिंग। स्टेप वन आपको फिश को शिफ्ट करना है। स्टेप टू क्या करना है, आपको क्या करना है, आपको वाटर का टैंक फिफ्टी परसेंट चेंज करना है। वाटर का टैंक टैंक का वाटर को फिफ्टी परसेंट चेंज करना है। फिफ्टी परसेंट चेंज करते ही आपको क्या करना है, न्यू वाटर ऐड करना है। एक बात याद रखिएगा, आपको क्या करना है, रिसाइकल वाटर यूज़ करना है, न्यू वाटर नहीं यूज़ करना है। टैप वाटर का डायरेक्ट पानी फिल नहीं करना आपको, आपको किसी चीज़ में वाटर को स्टोर कर रखना है, उसमें एंटी का वाटर कंडीशनर, जनरल एड्स डाल के रखना है उस वाटर में, ताकि उसका जितने बैक्टीरिया हो, जितने ही मेटल्स हो, जो सब ख़त्म हो जाए, ताकि आपको टैंक के लिए वो सूटेबल हो वाटर। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे में मैं स्टोर कर रखा हूँ वाटर, इसमें इसीलिए स्टोर कर रखा ताकि मैं हर बार टैप वाटर यूज़ ना करूँ। जैसे कि अभी विंटर का सीज़न है तो मैं नहीं चाहता कि मैं टैप का डायरेक्ट वाटर इसमें इसमें टेन डेज़ फिफ्टीन डेज़ में वाटर रहता है, जिसकी वजह से इसका वाटर का पूरे अच्छे से aquarium के लिए सेट हो जाता है वाटर। तो मैं आपको बोलूँगा ये कि अगर आप ट्रू aquarium हॉबिस्ट आप वाटर स्टोर करना सीख लें, क्योंकि वाटर स्टोर करना आपको बहुत ही ज़रूरी है। डायरेक्ट आप टैप वाटर यूज़ ना करें, इसके वजह से बहुत ही फिर को प्रॉब्लम होता है। तो आपको क्या करना है, वाटर फिफ्टी परसेंट चेंज करना है और स्टोर्ड वाटर आपको डाल देना है इसमें। डाल दिए, उसके बाद क्या करना, कुछ aquarium सॉल्ट मिलते हैं, आप शॉपकीपर में जाएं, आपको aquarium सॉल्ट बोलें वो दे देंगे आपको। aquarium सॉल्ट वो आपको बोलेंगे जाओ दुकान से रॉक सॉल्ट भी खरीद लो, लेकिन रॉक सॉल्ट मत खरीदिएगा, रॉक सॉल्ट अच्छा, लेकिन aquarium सॉल्ट आप अभी सिंस आपको फिशेस को डिजीज़ हुआ तो आप aquarium सॉल्ट यूज़ करें। aquarium सॉल्ट यूज़ करिएगा, थोड़ा सा आप वन स्पून ले सकते हो, वन टेबल स्पून आपको क्या करना, वाटर में मिक्स करना, मिक्स करके टैंक में डाल देना, जिसकी वजह से वो क्या होगा, पूरे वाटर में सर्कुलेट हो जाएंगे। आपको दूसरा क्या करना, उसके बाद आप टैबलेट मेट्रोजिल, आप देख सकते हैं स्क्रीन में मेट्रोजिल एक टैबलेट बोल के आता है, और फ्लैगल 400 बोल के एक टैबलेट आता है। ये जो टैबलेट को अगर गूगल करें तो आपको समझ में आया कि ये जो टैबलेट होता है इसका ज़्यादा प्राइस नहीं है। इसका प्राइस आपको फिफ्टीन ट्वेंटी रुपीज़ पड़ेगा एक मेट्रोजिल का और ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पड़ेगा फ्लाइगल फोर हंड्रेड का, फ्लाइगल फोर हंड्रेड, ठीक है। आप जैसे कि स्क्रीन में देख रहे हैं। तो ये जो मेडिसिन है ये बेसिक भाग होता है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन से लड़ने के लिए होता है। जैसे आपके फिशेस के इंटेस्टाइन में कोई बैक्टीरिया हो गया है, थ्रोट में बैक्टीरिया हो गया, ब्रेन में बैक्टीरिया हो गया, तो उसको क्या करेंगे, वो किल करने में हेल्प करेंगे। तो आपको ये यूज़ करना एक टैबलेट, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब बहुत लोग पूछेंगे कि भाई यूज़ कितना करना है, जैसे फ्लैगल फोर हंड्रेड टैबलेट जो है यूज़ करना, दोनों एक एक टैबलेट यूज़ करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें मेरा ये टू अढ़ाई फीट बाई एक फीट बाई डेढ़ फीट का टैंक है, इसमें around seventy to eighty litre water आता है, तो आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अप्रॉक्स आप हिसाब कर लें, अगर आपके पास छोटे टैंक है या फिर कम वाटर यूज़ कर रहे हैं तो इसके हिसाब से आप हाफ हाफ टैबलेट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मेरे पास ये तो 90 लीटर का टैंक है, तो इसमें मैं ऑब्वियसली मैं इसमें वन वन टैबलेट यूज़ करता हूँ। उससे आपको कोई फिश का प्रॉब्लम नहीं होगा। आप बहुत जगह देखेंगे तो बोलेंगे ये प्रॉब्लम होगा, किडनी इफेक्ट कुछ नहीं होगा। मेरे फिशेज सभी ठीक है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ये मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कैसे मेरा अभी फिशेज को वन मंथ हो चुका है और अप्रॉक्स सेवेंटी परसेंट ठीक हो चुका है, ठीक है। तो आपको वाटर चेंज कर लिए, आपको 50 परसेंट वाटर चेंज कर लेना, उसके बाद मेट्रोलॉजी मेडिसिन डाल देना है, डाल देने का न्यू वाटर फिल कर दिए एकदम क्लास, ठीक है। अब क्या करना है, आपको क्या करना है, आपके जो टैंक होते हैं टैंक में से एक्टिवेटेड कार्बन निकाल देने हैं, फिल्टर में से एक्टिवेटेड कार्बन निकाल देने हैं। इसके लिए इसका अगर नहीं निकालेंगे तो क्या होगा, आप जितने मेडिसिन डालेंगे एक्टिवेटेड कार्बन में, होगा क्या, आपके एक्टिवेटेड कार्बन सारे मेडिसिन को सोक कर लेंगे, जिसके वजह से क्या होगा, फीचर्स पे कोई रिजल्ट ही नहीं आएगा। तो आप टैंक से एक्टिवेटेड कार्बन निकाल दें, ठीक है। इसके वजह से क्या होगा, आप और जब भी मेडिसिन डालें तो क्या करें कि आप 10 से 15 मिनट्स तक टैंक फिल्ट्रेशन को ऑन ना करें, जैसे कि मेडिसिन पूरा अच्छे से वाटर में मिल जाए। मिलने के बाद आप 15 टू 20 मिनट्स बाद अपने फिल्टर को ऑन कर दें। हाँ, ऑक्सीजन आपको मस्ट, ऑक्सीजन आपको अच्छे अमाउंट में डाल के रखना है जिसका कोई फिशेज कोई प्रॉब्लम ना हो। और हीटर को आपको 30 डिग्री सेल्सियस तक सेट करना है, क्योंकि सिंस अभी विंटर का सीज़न है तो 30 डिग्री सेल्सियस उतना कुछ इफेक्टफुल नहीं रहेगा। लेकिन हाँ, 30 डिग्री सेल्सियस इतना इफेक्ट रहेगा, आपका टैंक गर्म रहेंगे और आपके फिशेस को, क्योंकि ये जो डिजीज़ होता है ना, ये डिजीज़ कब ठीक होंगे, जब आपके टैंक का टेम्परेचर हाई रहेगा। अगर टैंक का टेम्परेचर कम रहा तो आप कितने ही मेडिसिन कर लो आपके फिशेस ठीक नहीं होने वाले। तो आप टैंक का टेम्परेचर इंक्रीज़ करो, हीटर लगाओ, टैंक का टेम्परेचर इंक्रीज़ करो, ठीक है, थर्टी डिग्री सेल्सियस ये हो गया। अब इसी प्रोसेस को आपको क्या करना है, एवरी डे करना है। लास्ट में एक और प्रोसेस बताना भूल गया मैं। एक प्रोसेस क्या करना है आपको, एवरी डे आपको जनरल एड्स और एंटी इच से क्या करना है, फिश को वॉश करना है। एक एक, एक डब्बे ले, जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में, एक टब, एक टब ले लें और उस टब में क्या करें, आप अपने एंटी इच टेन ड्रॉप्स डाल दें और जनरल एस टेन ड्रॉप डाल दें और उसमें फिशेस को टेन फाइव मिनट्स के लिए वॉश करें, ठीक है। कुछ नहीं करना आपको, फाइव मिनट के लिए फिश को उसमें छोड़ देना। इससे क्या होगा ना, फिशेस का बॉडी में जितने भी बैक्टीरिया रहेंगे वो किल हो जाएंगे और आपके फिशेस को जो ऊँट से जो घाव है उसको हील होने में बहुत ही मदद मिलेगा। तो अगर ये आप नहीं करते तो क्या होगा, आई आपको फिश को बहुत ही इचिंग होगा, क्योंकि वो बैक्टीरिया को बाइट करते रहते हैं उसके बॉडी में, जिसकी वजह से फिश को बहुत इचिंग होता है, वो इधर उधर अपने आप को स्टोन में कहीं पर रगड़ते रहेंगे, तो जो कि देखने में और वो क्या करेंगे, जिसकी वजह से क्या वो एक साइड में बैठे रहेंगे। तो आप इसको वॉश करना एवरी डे मॉर्निंग और इवनिंग में उसको वॉश करें। ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस है जिसको बहुत लोग ही नहीं बताते हैं। आप फिशेस को वॉश करना शुरू कर दें, ठीक है। अगर आपके फिशेस को इचिंग नहीं होता फिर भी वॉश करें, लेकिन आप एवरी डे मॉर्निंग और इवनिंग में इसको वॉश करना शुरू करें। यस, अगर आपके फिशेस रिपेयर होना शुरू होता है आप इसको कम भी कर सकते हैं, दिन भर में एक बार ही वॉश कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके फिशेस को ज़्यादा इचिंग हो रहा तो आपको तो दो टाइम वॉश करना ही है, ठीक है। यही बस यही प्रोसेस आपको फॉलो करते रहना है। ये प्रोसेस टेन डेज तक फॉलो करते रहना है। हम मैं श्योर गारंटी देता हूँ आपको कि आपका फिशेस को कुछ नहीं होने वाला है। अगर आप, क्योंकि ये देखो सभी लोग क्या करते हैं, अलग-अलग स्टेप बताएंगे, अलग-अलग प्रोसीजर बताएंगे, लेकिन मैं नहीं बोलता एक किसी को एक को फॉलो करो। अगर दस को फॉलो करोगे, दस टाइप प्रोसेस अप्लाई करोगे, फिशेस ठीक नहीं होंगे। मेरे प्रोसेस अप्लाई करो और आप देख सकते हैं कि मेरे, मेरे फिशेस अभी मैं, मैं ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ आ, बता रहा हूँ, मैं अपने लाइव एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहा हूँ। आप अपने, अब मैं आपको टेन डेज बाद का फोटोज दिखाऊंगा जिसमें मेरे फिशेस कितने अच्छे तरीक़ा से ग्रो, अच्छे से हील हो चुके हैं। और आप जैसे कि देख सकते हैं इसमें मेरा जो, जो फिशेस को नहीं हुआ था, बेसिकली इन लोगों को भी हो गया था, पर इन लोगों को उतना इफेक्ट नहीं किया, तो इन लोगों ऑटोमेटिक ठीक हो गया, ठीक है। अब लास्ट में एक फाइनल स्टेप मैं फिर एक बता देता हूँ क्या करना है आपको। मेट्रोजिल का, जैसे कि आप फोटोज में देख रहे हैं, मेट्रोजिल लेना है थोड़ा सा, एक चौथाई, उसको क्या करना, गर्म वाटर में डाल देना, थोड़ा सा डाल के उसको घोल बना देना। घोल बनाने के बाद क्या करना, अपने पेलेट्स जो होते हैं, ऑप्टिमम का पेलेट्स या हिकारी का कोई पेलेट्स, ठीक है, फ्लोटिंग पेलेट्स, उसको उसमें सोक कर देना। सोक करने से क्या होगा ना, मेडिसिन पूरे क्या होगा, पेलेट्स क्या करेगा, मेडिसिन को सोक कर लेगा और वो बॉडी के अंदर जाएंगे, जाएंगे तो वो बैक्टीरिया को जो है उसको किल करने में हेल्प करेंगे। जैसे कि मैं आपको बताया हूँ कि ये इंटरनल डिजीज़ ज़्यादा होता है, इंटरनल ज़्यादा इफेक्ट करता है एक्सटर्नली से, ठीक है। तो ये मेडिसिन जितने बॉडी में जाएंगे उतने अच्छे पावरफुल रहेंगे। इसको ये आपको सुबह शाम आपको फीड करते रहना फिशेज को, ठीक है। और तो ये गारंटी आपको इन सही प्रोसेस को फॉलो करना है और आपके फिशेस को डेफिनेटली कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको अब फिफ्टीन डेज़ का बाद का फोटोज दिखाता हूँ जिससे आपको समझ में आया कि मेरे फिशेस अभी कैसे हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, मेरा फिशेस अभी ऑलरेडी अच्छे तरीके से मेरा हील हो चुका है पूरे अच्छे तरीके से। अभी भी कुछ कुछ बाकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं वाइट वाइट पैचेस है, गड्ढे गड्ढे है, तो वो अभी और भी टाइम लगेगा इसको हील करने में, ठीक है। तो मैं अभी इसको शिफ्ट नहीं करूँगा अच्छे से पूरे, तो मैं सेटिस्फाई नहीं हो जाऊँगा कि पूरे अच्छे से ये हील कर चुका है, तब तक मैं इसको नहीं शिफ्ट करने वाला हूँ, ठीक है। तो आई होप आपका वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो यूज़फुल लगा तो वीडियो जरूर लाइक दें और सब्सक्राइब करें चैनल को अगर आप न्यू हैं, और कमेंट करें और कुछ आपको पूछना है। और वीडियो को पूरे देखिए, क्योंकि मैंने जितने प्रोसेस बताया हूँ वो मैं एक्सपेरिमेंट करके बताया हूँ, किसी को देख के नहीं किया हूँ, ठीक है। मैं खुद एक ये लाइव एक्सपेरिमेंट किया हूँ अपने फिशेस को, मेरे फिशेस अच्छे से हेल्दी है, हेल्दी है, अभी अच्छे से रह रहे हैं। तो आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बोलते रहिए वंदे मातरम।